हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल pradeepedubodh पर। I hope आप लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे और परीक्षा की तैयारी में लगे होंगे। तो आज हम आप सभी के लिए bpsc pradhan shikshak pariksha 2024 के मुख्य सिलेबस d.el.ed यूनिट से डॉक्टर मारिया मांटेसरी, जी हाँ, डॉक्टर मारिया मांटेसरी, उनके ग्रहणशील मन पुस्तक से विकास के क्रम एवं शिक्षा पद्धति, उनके शैक्षिक दर्शन क्या थे, उनके शैक्षणिक विचार क्या थे, वह महत्वपूर्ण चैप्टर लेकर आप सभी के लिए लेकर आए हैं, जो मिल जाएगा। तो यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें और वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिए और अधिक से अधिक दूसरे को भी शेयर कीजिए। तो आइए पाठ की शुरुआत करते हैं। आज हम पढ़ेंगे सबसे पहले डॉक्टर मारिया मांटेसरी, है ना, उनकी जीवनी पढ़ेंगे, उनके सिद्धांत पढ़ेंगे उन और उनके शैक्षणिक दर्शन के बारे में पढ़ेंगे। तो इनके बारे में अक्सर जो प्रश्न पूछे जाते हैं, क्या प्रश्न पूछे जाते हैं, तो चलिए जानते हैं। मारिया मांटेसरी किस लिए जानी जाती है? तो मारिया मांटेसरी को एक इतालवी चिकित्सक, मनोचिकित्सक और शिक्षा सुधारक के रूप में उनके काम के लिए जाना जाता है। वह अपने ऑटो शिक्षा के शैक्षिक सिद्धांतों और रोम विश्वविद्यालय में चिकित्सा कार्यक्रम में भाग लेने वाली पहली महिला होने के लिए जानी जाती है। तो ध्यान रखिएगा, सबसे पहली बात क्या है, वह एक इतालवी चिकित्सक हैं, मनोचिकित्सक हैं और एक शिक्षा सुधारक के रूप में काम करने वाली प्रथम महिला थी। साथ ही वह ऑटो शिक्षा के शैक्षिक सिद्धांतों, रोम विश्वविद्यालय में चिकित्सा कार्यक्रम में भाग लेने वाली पहली महिला होने के लिए जानी जाती है। तो याद रखेंगे, महत्वपूर्ण फैक्ट है। चलिए, इसके अलावा मारिया मांटेसरी का सिद्धांत क्या है, है ना, डॉक्टर मारिया मांटेसरी का सिद्धांत क्या है, तो उनका क्या सिद्धांत है, तो आइए जानते हैं। तो मारिया मांटेसरी का सिद्धांत है कि बच्चे स्वाभाविक रूप से जिज्ञासु स्वप्रेरित शिक्षार्थी होते हैं। बिल्कुल सही है, जिज्ञासु होते हैं और स्वप्रेरित शिक्षार्थी होते हैं। इसीलिए कक्षा शिक्षक को एक सुविधा प्रदाता के रूप में अधिक कार्य करना चाहिए, जो छात्रों को उनकी स्वप्रेरित शिक्षा में सहायता प्रदान करता है। चलिए याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, मारिया मोंटेसरी का शिक्षा में क्या योगदान था? बिल्कुल सही है, डॉक्टर मारिया मोंटेसरी का शिक्षा में क्या योगदान था, तो आइए जानते हैं। तो मारिया मोंटेसरी ने शास्त्रीय शिक्षा में क्रांति ला दी थी। कैसे? तो जो पारंपरिक रूप से शिक्षक की पसंद पर केंद्रित थी। कौन चीज़? शिक्षा। पारंपरिक शिक्षा के रूप में जो शिक्षक की पसंद पर केंद्रित थी, उन्होंने क्या किया कि उन्होंने शिक्षा का एक ऐसा तरीका पेश किया कि जिससे ने छात्रों को अपनी शिक्षा को नियंत्रित करने के लिए सशक्त बनाया। मतलब छात्रों को, है ना, अपनी शिक्षा को नियंत्रित करने के लिए उसको सशक्त बनाया। अब जो है छात्र केंद्रित शिक्षा है, न कि शिक्षक केंद्रित। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आइए मारिया मोंटेसरी कौन है उनके बारे में जानें। मारिया मोंटेसरी, तो मारिया मोंटेसरी का जो जन्म है वह 31 अगस्त 1870 है ना, 31 अगस्त 1870 को हुआ था और उनकी निधन जो है 6 मई उन्नीस सौ बावन को। चलिए याद रखिएगा, महत्वपूर्ण फैक्ट है। जन्म जो है 31 अगस्त को और 1870 को, और 6 मई उन्नीस सौ बावन को उनका निधन हो गया। तो वह क्या थे? तो एक इतालवी शिक्षक थे। क्या थे वे? एक इतालवी शिक्षक, वैज्ञानिक, चिकित्सक, मनोचिकित्सक, दार्शनिक, मनोवैज्ञानिक, नारीवादी एवं मानवतावादी थी। इसके बारे में जान लीजिए वो कौन थी। अब आइए, वह मुख्य रूप से एक शैक्षिक सिद्धांत जिसको मोंटेसरी पद्धति विकसित करने के लिए जानी जाती है। कौन सी सिद्धांत? एक शैक्षणिक सिद्धांत प्रदान किया। किसके लिए? बच्चों के लिए, है ना। बच्चों के लिए क्या किया? एक शैक्षणिक सिद्धांत प्रस्तुत किया जिसको हम लोग मोंटेसरी पद्धति सिद्धांत के नाम से जानते हैं। इसकी शुरुआत जो है कहाँ हुई? तो इटली में हुई, और यह शिक्षा की एक पद्धति और दर्शन दोनों में से है, है ना। किसका? तो डॉक्टर मोंटेसरी शिक्षा शैक्षणिक पद्धति सिद्धांत। चलिए आगे बढ़ते हैं।
इसे सामाजिक जोखिम वाले बच्चों के साथ साथ उनके अनुभवों के आधार पर विकसित किया गया था, है ना। सामाजिक जोखिम वाले बच्चों के साथ साथ उनका जो अनुभव था, उनके अनुभव पर वह विकसित किया गया था। क्या? तो मोंटेसरी शैक्षणिक सिद्धांत। उन्होंने अपने विचार बच्चों के प्रति सम्मान और उनकी सीखने की प्रभावशाली क्षमता पर आधारित रखे, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। मारिया उन्हें मानवतावाद, मानवता की आशा मानती थी, किन्हें? बच्चों को, है ना। इसलिए उन्हें विकास के पहले वर्षों से स्वतंत्रता का उपयोग करने की अनुमति देकर बच्चा जीवन की समस्याओं का सामना करने की क्षमता वाला एक वयस्क बन जाएगा। याद रखिएगा, एक वयस्क बन जाएगा, जिसमें सबसे बड़ी युद्ध और शांति भी शामिल होगी, किनके? बच्चों के प्रति। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसका और क्या आगे क्या है? उनके द्वारा, है ना, उनके द्वारा डिजाइन की गई उपदेशात्मक सामग्री, जहाँ पे उसको उपदेश मिले, है ना, सामग्री प्री स्कूल प्रशिक्षण अवधि में बहुत क्या हो गए तो मददगार होंगे, है ना, उपदेशात्मक सामग्री। अब आइए 1890 में मारिया मोंटेसरी ने रोम विश्वविद्यालय में, कहा तो रोम विश्वविद्यालय में, कब? तो 1890 में भौतिकी और जीव विज्ञान का अध्ययन शुरू किया। क्वेश्चन बनेगा, ध्यान रखिएगा कि डॉक्टर मोंटेसरी ने कब भौतिकी और जीव विज्ञान का अध्ययन शुरू किया? तो 1890 में। कहाँ किया? तो रोम विश्वविद्यालय में। आगे बढ़ते हैं। अब आइए, रोम विश्वविद्यालय में उनकी दो साल की पढ़ाई ने उन्हें चिकित्सा संकाय में प्रवेश की अनुमति दे दी, है ना। कहाँ? तो रोम विश्वविद्यालय में। किस संकाय? तो चिकित्सा संकाय, जिसको हम लोग मेडिकल बोलते हैं, है ना। जहां वह विश्वविद्यालय में चिकित्सा का अध्ययन करने वाली पहली महिला बन गई। कहाँ? तो रोम। रोम कहाँ? तो इटली। ध्यान रखिएगा, इटली में चिकित्सा का अध्ययन करने वाली पहली महिला कौन थी? तो वही डॉक्टर मारिया मोंटेसरी। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब है उन्होंने, है ना, उन्होंने अठारह सौ छियानवे छियानवे में, है ना, अठारह सौ नब्बे में उसने क्या किया था, भौतिकी प्लस चिकित्सा का अध्ययन किया, कहाँ, तो रोम विश्वविद्यालय में। और उसके बाद क्या हुआ, अठारह सौ छियानवे में, है ना, मेडिकल स्कूल से क्या किया, स्नातक की उपाधि प्राप्त कर ली, स्नातक की उपाधि, और सर्जिकल सहायक के रूप में रोम के सेंटो एस्पिरिटो अस्पताल में काम करने लगी। कब से? तो अठारह सौ छियानवे में उसने क्या किया, स्नातक की उपाधि प्राप्त कर ली। और प्राप्त करने का उसने क्या किया, सर्जिकल सहायक के रूप में रोम के सेंटो एस्पिरिटो अस्पताल में क्या करने लगी, वो काम करने लगी, है ना। इसके बारे में हम लोग जान लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब अब आइए, मोंटेसरी सिद्धांत का मुख्य विचार क्या है। अब पढ़ते हैं मुख्य विचार। ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन आता है कि मोंटेसरी सिद्धांत का मुख्य विचार बताएं। तो ध्यान रखिए क्या क्या है मुख्य विचार है कि बच्चे ऐसे माहौल में सबसे अच्छा सीखे जो उन्हें अपने लिए काम करने में सक्षम बनाने के लिए तैयार किया जा सके, है ना। अपने लिए स्वयं वह तैयार, स्व स्फुरित होकर, सक्षम होकर, सक्षम हो सके और सक्षम बनाने के लिए उसको तैयार किया जा सके। सीखने के माहौल में बच्चों को अपनी पसंद की सामग्री खोजने की स्वतंत्रता को बढ़ावा देना चाहिए। जैसे खोज प्रवृत्ति, खोज प्रति के प्रवृत्ति का जो सिद्धांत है जो बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण है, उस सिद्धांत को उसको अपनाने का प्रयास किया ताकि बच्चे जो अपनी मनपसंद सामग्री खोजने की स्वतंत्रता का क्या होना चाहिए, बढ़ावा होना चाहिए। उनका यही मुख्य विचार था उस सिद्धांत का। चलिए अब आइए, मोंटेसरी सिद्धांत, मोंटेसरी की शिक्षा पद्धति क्या-क्या है इसके बारे में हम लोग जानेंगे। शिक्षा की मोंटेसरी पद्धति उनके सिद्धांत दर्शन का परिणाम है जो छात्र के प्राकृतिक मनोविज्ञान के सम्मान पर आधारित है, है ना। किस पे? तो छात्र के प्राकृतिक मनोविज्ञान के सम्मान पर आधारित है। तो आज आप सभी के लिए ये जो चैप्टर लेकर आए हैं, अगर यदि आप इस चैप्टर को अच्छे ढंग से पूरे अंत तक देख लेते हैं तो मुझे नहीं लगता है कि इससे आपको एक भी क्वेश्चन परीक्षा में छूटेगा। इसीलिए पूरे अंत तक इस वीडियो को देखें। यदि आप मेरी चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसी तरह का वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल रखा है, वहाँ से भी आप लोग जाकर देख सकते हैं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसका अगला वीडियो देखने के लिए मेरी इस चैनल के बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ज़रूर से ज़रूर दबा लीजिए। और अधिक से अधिक जो है अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो एक लाइक तो चाहिए, बनता है दोस्त। तो आप लोग इस वीडियो को लाइक कीजिए और अधिक से अधिक जो है शेयर कीजिए। तो आइए आगे बढ़ते हैं।
छात्र को एक ऐसे विकास के लिए तैयार किया जाता है जिसके लिए उसे उस वयस्क के साथ सहयोग के माध्यम से जिम्मेदार बनाया जाता है जो कार्यों को थोपने की जगह ले लेता है ना। क्या ले लेता है? थोपने के जगह। ये ये स्वतंत्रता होनी चाहिए, कोई किसी कार्य को थोपना नहीं चाहिए, बिल्कुल स्वतंत्र छोड़ देना चाहिए एक जिम्मेदार नागरिक की तरह। उनके सीखने के अनुकूल एक वातावरण तैयार किया जाना चाहिए। बिल्कुल, अगर कि हम बच्चों को सिखा रहे हैं, अगर मान लीजिए प्राकृतिक वातावरण के बारे में बता रहे हैं, तो हम लोग क्या करेंगे, बिल्कुल उनके अनुकूल, सीखने के अनुकूल वातावरण जरूर तैयार कर देंगे वहाँ, है ना। छात्र यह निर्णय के लिए स्वतंत्र है। क्या निर्णय के लिए? कि वे अपनी गतिविधि को कहाँ निर्देशित करना चाहते हैं। बिल्कुल सही, चाहे वो क्लास में हो या क्लास से बाहर हो, चाहे चाहे वो कहीं और हो, वह बिल्कुल स्वतंत्र है कि अपनी हम अपनी गतिविधि को कहाँ निर्देशित करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब है यह विधि स्व शिक्षा को बढ़ावा देती है। स्व शिक्षा ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन बनेगा वह, है ना। स्व शिक्षा मतलब अपने आप। छात्र को वयस्क जीवन के लिए तैयार करती है कि स्व शिक्षा, है ना। अन्य शैक्षिक धाराओं के विपरीत यह पद्धति निर्णय लेने को प्रोत्साहन करती है, सेल्फ डिसीजन, है ना। छात्र उनके साथ खुशी रह सकते हैं। यह विधि तीन मूलभूत तत्वों पर आधारित है, है ना। यह विधि जो है डॉक्टर मारिया के शिक्षा पद्धति जो है वह तीन मूलभूत तत्वों पर आधारित है, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। मारिया मोंटेसरी सिद्धांत और उनके शैक्षणिक दर्शन, है ना, क्या क्या है। अपने पूरे करियर के दौरान कौन, तो मारिया मोंटेसरी, है ना। अपने पूरे करियर के दौरान मारिया मोंटेसरी को सभी उम्र के बच्चों के साथ विकलांग और सीखने की असक्षमता वाले बच्चों से निपटने का अवसर मिला। किसे मिला? तो डॉक्टर मारिया मोंटेसरी को, है ना। वह सोचती थी, क्या सोचती थी कि दुनिया का पुनर्निर्माण बच्चों के हाथ में है, क्योंकि बच्चे ही मनुष्य के निर्माता हैं। सीखने की समस्याओं वाले बच्चों के साथ अपने काम से उन्हें यह भी एहसास हुआ कि उनकी क्षमताएं विभिन्न कारकों से कम हो गई थी, लेकिन उसमें सीखने की, की जो क्षमता थी उसे विकसित किया जा सकता था। इसीलिए मोंटेसरी दर्शन और सिद्धांत का आधार जो था वो मानवता को सही, है ना, मानवता को क्या था, सही समय पर उपकरण देकर किसी महान चीज की ओर बढ़ने की संभावना देना है। उनका ये मूलभूत विचार था। उनका कार्य दर्शन बच्चे के लिए अत्यधिक विविधीकरण और अत्यधिक स्वतंत्रता का भी प्रस्ताव करता है। किनका? तो डॉक्टर मारिया मोंटेसरी का, है ना। ताकि वे स्वयं सीखे, अपनी खोजों और अनुभवों से अवगत रहें और स्वयं बच्चे बने जो सीखने की गति निर्धारित करते हैं, है ना। ये उनके विचार थे, शैक्षिक दर्शन के सिद्धांत थे। उनका दर्शन भी सम्मान जो स्वयं के लिए, दूसरों के लिए और पर्यावरण के लिए, है ना। ये ध्यान रखिएगा, स्वयं के लिए, दूसरों के लिए और पर्यावरण के लिए सीखने के प्यार पर आधारित है। किनका दर्शन? तो डॉक्टर मारिया मोंटेसरी का दर्शन क्या लिए? सीखने के, के प्यार पर आधारित है। उनकी टिप्पणियों से मोंटेसरी सिद्धांत का चार विकासात्मक चरणों को अलग करता है। इनकी टिप्पणी मारिया मोंटेसरी, है ना। जहां प्रत्येक अपने सीखने की लक्ष्य और अर्जित कौशल होते हैं। किनको? उन बच्चों को। अब आइए क्या क्या है विकासात्मक चरण। तो विकासात्मक चरण में पहला है व्यक्तिगत स्वयं का विकास, है ना। व्यक्तिगत स्वयं का विकास। यहाँ बच्चा अपना स्वयं बना रहा है, स्वयं। यहाँ बच्चा जो है अपना स्वयं बना रहा है, जैसे रेंगना, चलना, पढ़ना और बोलना सीख रहा है। इसी को स्वयं, व्यक्तिगत स्वयं का विकास के अंतर्गत जो है रखेंगे। यहाँ बच्चा जो है अपना जो वर्क है वह स्वयं कर रहा है। क्या कर रहा है? यहाँ बच्चा रेंगना, चलना, पढ़ना, बोलना सीख रहा है और अपने व्यक्तित्व का विकास कर रहा है। साथ ही इस चरण में बच्चा अपनी बुद्धि, विवेक का निर्माण कर रहा है और वयस्कों के उदाहरण से सीखकर सामाजिक कौशल प्राप्त कर रहा है। तो ये हो गया स्वयं, व्यक्तिगत स्वयं का विकास। दूसरा है सामाजिक विकास। सामाजिक विकास के अंतर्गत क्या है? तो सामाजिक विकास जो है यह शारीरिक, है ना, शारीरिक और भावनात्मक परिवर्तन व्यक्ति को चिन्हित करते हैं। इस चरण में उन्होंने ऐसे कौशल सीखने चाहिए जो उन्हें वयस्क चरण में संक्रमण में मदद करेंगे। ये सामाजिक दर्शन हो गया और सामाजिक विकास हो गया, जहाँ पे शारीरिक और भावनात्मक परिवर्तन व्यक्ति को चिन्हित करते हैं। चलिए अब आइए क्या है वयस्क चरण का जन्म, है ना। वयस्क चरण का जन्म क्या है?
यहाँ व्यक्ति करियर विकल्प तलाशता है। बिल्कुल वयस्क का जो उम्र जब हो जाता है तो उनका व्यक्तित्व जो है वह करियर की ओर भागता है, तो वह विकल्प चुनने की तलाशता है, एक रास्ता चुनता है और यहाँ अपना करियर शुरू करता है, है ना। अब है परिपक्वता चरण, है ना, परिपक्वता चरण। इस चरण में व्यक्ति स्वयं से मैं कौन हूँ, है ना, मैं कौन हूँ जैसे प्रश्न पूछता है। जब आदमी परिपक्व हो जाता है, उस परिपक्व अवस्था में व्यक्ति स्वयं से स्वयं से क्वेश्चन का पूछता है कि मैं कौन हूँ, है ना, जैसे प्रश्न पूछता है। दुनिया में उनका उद्देश्य क्या है। इस अंतिम चरण में उन्हें नैतिक एवं आध्यात्मिक स्वतंत्रता प्राप्त होती है, है ना, अपने व्यक्तित्व की निखार के लिए। चलिए अब है इन चरणों के आधार पर, है ना, इन चरणों के आधार पर मारिया मोंटेसरी ने किसी भी उम्र के बच्चों और किशोरों के लिए सीखने को अधिकतम करने के प्रत्येक स्तर के लिए अनुकूलित तरीके, सामग्री और कार्य विकसित किए हैं। तो आज हम इसी के बारे में पढ़ेंगे, उनके क्या-क्या सिद्धांत हैं और सभी उम्र के बच्चों, या चाहे वो बच्चा हो, चाहे वो किशोर हो, चाहे वो वयस्क हो, है ना, प्रत्येक स्तर के अनुकूलित तरीका, सामग्री और विकसित जो है किए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। आप सभी के लिए इतनी मेहनत करके लाए हैं ताकि आपका एक लाइक मुझे एक हौसला बढ़ाएगा। तो वीडियो मेरी पसंद है तो लाइक कीजिए और अधिक से अधिक जो है कमेंट कीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। मारिया मोंटेसरी का सिद्धांत, अब आइए उसके बारे में पढ़ते हैं। मारिया मोंटेसरी का जो सिद्धांत है वह क्या-क्या है? तो मारिया मोंटेसरी का सिद्धांत क्या, शिक्षा का जो सिद्धांत है हालांकि बहुआयामी है, है ना, बहुआयामी है। इस मूल विचार पर आधारित है कि बच्चों को अपनी पूर्ण शैक्षिक एवं व्यक्तिगत क्षमता पर क्षमता तक पहुंचने के लिए स्वायत्तता, है ना, ध्यान रखिएगा, स्वायत्तता और स्वतंत्रता का माहौल की आवश्यकता होती है। अपनी पूर्ण शैक्षिक एवं व्यक्तिगत क्षमता तक पहुंचने के लिए किसकी जरूरत होनी चाहिए? तो स्वायत्तता और स्वतंत्रता का माहौल, ध्यान रखिएगा, उसका मूल सिद्धांत यही है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
यहाँ स्वायत्तता छात्रों को शिक्षक द्वारा ये सभी निर्णय लेने के लिए के बजाय कक्षा सामग्री और दृष्टिकोण चुनने में सक्षम बनाती है। इसके अलावा जो है मोंटेसरी ने कक्षा के वातावरण की केंद्रीयता पर जोर दिया है। किस पर? तो कक्षा के वातावरण की केंद्रीयता पर, जिसमें कक्षा के भीतर सामग्री और आयु समूह का मिश्रण शामिल है। मोंटेसरी ने मिश्रित आयु समूह को एक पारिवारिक वातावरण बनाने के अवसर के रूप में देखा। पारिवारिक, ध्यान रखिएगा, किस मिश्रित आयु समूह को के वर्ग को, है ना, मिश्रित आयु वर्ग के समूह को कौन सी वातावरण? तो पारिवारिक वातावरण, जिसमें बड़े छात्र छोटे छात्रों के लिए सलाहकार के रूप में कार्य कर सकते हैं। शुरुआत से मोंटेसरी ने अपना काम बच्चों को अवलोकन और उनके लिए उपलब्ध वातावरण, सामग्रियों, पाठों के साथ प्रयोग पर आधारित किया। कि कब से? शुरुआत से ही, है ना, बच्चों बच्चों के अवलोकन, उनके उपलब्ध वातावरण, सामग्री और पाठों के प्रयोग पर आधारित किया। यह अक्सर अपने काम को क्या किए, अपने काम को जो है वैज्ञानिक, है ना, वैज्ञानिक शिक्षा शास्त्र के रूप में संदर्भित करती थी। बिल्कुल सही है, उनका जो सिद्धांत है वह वैज्ञानिक शिक्षावाद के सिद्धांत पर ही है, है ना। चलिए 1901 में क्या हुआ, ध्यान रखिएगा, 1901 में क्या होता है। तो 1901 में मारिया मोंटेसरी की मुलाकात एक प्रमुख शिक्षा शास्त्री सुधारक एलिस और लियोपोल्डो फ्रेंचेटी से हुई, है ना। कब? तो 1901 में। ध्यान रखिएगा, कौन सी सुधारक से मतलब मुलाकात हुई? तो एलिस और लियोपोल्डो फ्रेंचेटी से हुई। चलिए आगे बढ़ते हैं। मोंटेसरी दो साल तक फ्रेंचेटी के साथ रही। एलिस प्रेस एलिस फ्रेंचेटी के साथ मिलकर अपनी कार्य प्रणाली में सुधार किया और 1909 में उन्होंने इल मेटोडो डेला पेडागोगिया साइंटिफिका में, है ना, अपने सिद्धांतों का दस्तावेजीकरण किया। तो क्वेश्चन बनेगा कि डॉक्टर मारिया मोंटेसरी ने अपने दस सिद्धांतों का दस्तावेजीकरण कब किया? तो 1909 में। और कहाँ किया? तो ध्यान रखिएगा, इल मेटोडो डेला पेडागोगिया साइंटिफिका, है ना।
बाद में 1912 में द मोंटेसरी मेथड के रूप में अंग्रेजी में अनुवाद किया गया। जो अपने सिद्धांत का जो दस्तावेजीकरण जो किया वह 1912 में आकर उसने क्या किया, अंग्रेजी में अनुवाद किया। कौन से? तो द मोंटेसरी मेथड, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए। चलिए, मोंटेसरी शिक्षा 1912 में, है ना, मोंटेसरी शिक्षा जो है 1912 तक संयुक्त राज्य अमेरिका में फैल गई थी। कब तक? तो 1912 तक। शैक्षणिक और लोकप्रिय प्रकाशन में व्यापक रूप से जाने जाने लगी। कौन? तो डॉक्टर मारिया मोंटेसरी। 1913 में क्या हुआ? नर्सिसा कॉक्स वेल्डरलीफ और फ्रैंक ए वेल्डरलीफ ने स्कारबोरो स्कूल की स्थापना किया, है ना, स्कारबोरो स्कूल की स्थापना किया। कब? 1913 में, जो अमेरिका में पहला मोंटेसरी स्कूल था। तो क्वेश्चन बनेगा कि अमेरिका में पहला मोंटेसरी स्कूल का नाम क्या था? तो स्कारबोरो स्कूल की स्थापना, ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आइए प्रभावशाली शिक्षा शिक्षक, है ना, प्रभावशाली शिक्षा शिक्षक विलियम हर्ड किलपैट्रिक द्वारा, ध्यान रखिएगा क्या है, विलियम हर्ड किलपैट्रिक द्वारा 1914 में आलोचनात्मक पुस्तिका द मोंटेसरी सिस्टम एग्जामिन्ड ने मोंटेसरी के विचारों के प्रसार को सीमित कर दिया था, है ना, ध्यान रखिएगा, द मोंटेसरी सिस्टम एग्जामिन्ड। 1914 के बाद वे क्या हुए, समाप्त हो गए और मोंटेसरी शिक्षा 1960 में संयुक्त राज्य अमेरिका में लौट आई। कब तक? तो 1960 में। तब से यहाँ से वहाँ के हजारों स्कूलों में यह फैल गई। कब? 1960 के बाद, है ना। चलिए आइए, मोंटेसरी ने अपने जीवन काल के दौरान अपना काम जारी रखा, वो छोड़ा नहीं, हतोत्साहित नहीं हुआ वो, है ना। उसने क्या किया, अपने जीवन काल के दौरान जो है अपना काम जो है जारी रखा। जन्म से 24 वर्ष की आयु तक के मनोवैज्ञानिक विकास का एक व्यापक मॉडल विकसित किया। कब से कब? जन्म से 24 वर्ष की आयु तक मनोवैज्ञानिक विकास का एक व्यापक मॉडल विकसित किया, है ना। साथ ही 0 से 3 वर्ष, है ना, साथ ही क्या किया, 0 से 3 वर्ष, 3 से 6 वर्ष और 6 से 12 वर्ष की आयु के बच्चों के लिए शैक्षणिक दृष्टिकोण भी विकसित किया, ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। मोंटेसरी शिक्षा पद्धति दक्षिण पूर्व एशिया, भारत सहित दुनिया भर में फैल गई, है ना, दुनिया भर में फैल गई। अक्टूबर 1931 में भारतीय स्वतंत्रता नेता महात्मा गांधी, है ना, महात्मा गांधी ने लंदन में मारिया मोंटेसरी से मुलाकात की थी। कब की थी? तो अक्टूबर 1931 में। भारतीय स्वतंत्रता नायक कौन? तो महात्मा गांधी। कहाँ की? तो लंदन में। किससे मुलाकात की? तो डॉक्टर मारिया मोंटेसरी से। उस समय गांधी जी जो थे वो एक स्वतंत्र राष्ट्र के निर्माण में मदद करने में मोंटेसरी पद्धति की भूमिका में बहुत रुचि रखते थे, इसीलिए जाकर उनसे मुलाकात की। इस प्रकार प्रारंभ में भारत में मोंटेसरी शिक्षा भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन से जुड़ी हुई थी, है ना। बाद में विशिष्ट निजी मोंटेसरी स्कूल भी उभरे। कहाँ उभरे? तो भारत में, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। उनकी क्या क्या विधियाँ थी, विधियाँ के बारे में जानेंगे अब। मोंटेसरी शिक्षा मानव विकास के एक मॉडल पर आधारित है। किस पर? एक मॉडल पर, ध्यान रखिएगा। यह शैक्षणिक शैली दो मान्यताओं का पालन करते हुए संचालित होती है। बच्चों और विकासशील वयस्कों में मनोवैज्ञानिक आत्मनिर्माण पर्यावरणीय बातचीत के माध्यम से होता है और विशेष रूप से छः से कम उम्र के, है ना, विशेष रूप से छः से वर्ष से कम उम्र के बच्चों पर के पास जो है वो क्या होता है, मनोवैज्ञानिक विकास का एक सहज मार्ग होता है, है ना। अब आइए एक रचनावादी, है ना, एक रचनावादी तथा खोज मॉडल जिसमें छात्र सीधे निर्देश के बजाय सामग्री के साथ काम करके अवधारणाएं सीखते हैं। उनका एक मुख्य सिद्धांत यही है, मुख्य पद्धति यही है कि क्या आप रचनावादी बनिए, खोज मॉडल बनिए। खोज मॉडल जिसके माध्यम से छात्र जो है सीधे निर्देश दे के, के, के बजाय सामग्री के साथ काम करके उस अवधारणा को सीखने का प्रयास करें, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब है विशिष्ट शैक्षिक सामग्री अवसर प्लास्टिक के बजाय लकड़ी जैसे प्राकृतिक सौंदर्य सामग्री से बनाई जाती है, है ना। एक सोच समझकर तैयार किया गया वातावरण जहाँ सामग्री, है ना, विशेष क्षेत्र के अनुसार व्यवस्थित होता है। किसका होता है? व्यवस्थित होता है, है ना। बच्चों के लिए सुलभ और उचित आकार प्रदान करती है। आज़ादी सीमा के भीतर, है ना। इसका मुख्य सिद्धांत है, मुख्य विधियां हैं। अब आइए आगे क्या है। एक प्रशिक्षित शिक्षक को बच्चों की विशेषताओं, प्रवृत्तियों, जन्मजात प्रतिभाओं और क्षमताओं का अवलोकन करने का अनुभव होता है, है ना। प्रशिक्षित शिक्षक को ध्यान रखिएगा। मोंटेसरी शिक्षा में तैयार वातावरण के भीतर मुफ्त गतिविधि शामिल होती है, है ना। तैयार वातावरण के अंदर कौन सी गतिविधि? मुफ्त, मतलब फ्री का। जिसका अर्थ हुआ, क्या हुआ अर्थ इसका कि बुनियादी मानवीय, है ना, बुनियादी मानवीय विशेषताओं, विभिन्न उम्र के बच्चों के विशेष विशेषताओं और प्रत्येक बच्चे के व्यक्तिगत व्यक्तित्व के अनुरूप शिक्षा शैक्षिक वातावरण प्रदान करना, इसका मुख्य उद्देश्य ये हो गया। अब आइए पर्यावरण का कार्य जो है बच्चों को उनके आंतरिक मनोवैज्ञानिक निर्देशों के अनुसार सभी क्षेत्रों में स्वतंत्रता विकसित करने में मदद करना और अनुमति देना होता है, है ना। क्या होता है? अनुमति देना होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बच्चों के उम्र में, है ना, ना बच्चों के उम्र में जो है, बच्चों के उम्र के अनुरूप, है ना, उम्र के अनुरूप मोंटेसरी सामग्रियों तक पहुंच प्रदान करने के अलावा पर्यावरण में निम्नलिखित विशेषताएं प्रदर्शित होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? निम्नलिखित विशेषताएं। आप कौन कौन सी विशेषताएं प्रदर्शित होनी चाहिए इसके बारे में जानते हैं। चलिए ध्यान रखिए। एक ऐसी व्यवस्था जो आवाजाही और गतिविधि को सुविधाजनक बनाती है, है ना। सौंदर्य और सद्भाव, पर्यावरण की शुद्धता, बच्चों और उनकी ज़रूरतों के अनुपात में निर्माण, सामग्रियों की सीमा ताकि केवल उन्हीं सामग्री शामिल हो जो बच्चों के विकास में सहायक हो। बिल्कुल सही बात है। चलिए ये सब महत्वपूर्ण विशेषता है। उनका बाद है आदेश, है ना। कक्षा में और कक्षा के बाहर की प्रकृति किस प्रकार की होनी चाहिए।
शिक्षा पद्धतियाँ किस प्रकार की होनी चाहिए, ये सब उनकी क्या हो गया, विशेषताएं हो गई। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब है शिशु और शिशु कार्यक्रम। तीन साल से कम उम्र के बच्चों के लिए मोंटेसरी कक्षाएं कई श्रेणियां में आती है, है ना। तीन साल से कम उम्र के, जिसमें कई शब्दों का उपयोग किया जाता है। एक नीडो, ध्यान ध्यान रखिएगा, नीडोस क्या है? तो नीडो जो है एक इतावली अर्थ है जिसका नाम होता है घोंसला, है ना। नीडो का क्या अर्थ होता है? घोंसला, इतावली अर्थ है। लगभग दो महीने से लेकर लगभग चौदह महीने तक के बच्चों की एक छोटी संख्या की सेवा करता है। बिल्कुल सही, क्या करता है? सेवा करता है। यह बच्चा आत्मविश्वास से चल रहा होता है, है ना। एक युवा बाल समुदाय लगभग एक वर्ष से लेकर दो वर्ष तक की बड़ी संख्या में बच्चों की सेवा करता है। ध्यान रखिएगा, युवा बाल समुदाय जिनमें एक वर्ष से लेकर दो वर्ष तक के बच्चे का जो समूह होता है वह शामिल होता है। आमतौर पर शौचालय निर्माण में स्वतंत्रता के विकास पर भी जोर दिया जाता है। कुछ स्कूल जैसे अभिभावक शिशु कक्षाएं भी प्रदान करते हैं, जिसमें माता-पिता अपने बहुत छोटे बच्चों के साथ भाग लेते हैं, जिसको अभिभावक शिक्षु कक्षाएं जो है कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्री स्कूल और किंडरगार्टन गार्टन है ना, दो साल के बच्चों के लिए मोंटेसरी कक्षाएं जो होता है वह आधे से अधिक तीन से छः साल के बच्चों को अक्सर, है ना, क्या होता है, मोंटेसरी के पहले स्कूल, है ना, 1906 में रोम के कासा दई बमनी के बाद चिल्ड्रन हाउस कहा जाता है। इस प्रकार का जो स्कूल जो था पहला, उनको दई बमनी के बाद चिल्ड्रन हाउस, ध्यान रखिएगा कब, 1906 में, कहाँ, तो रोम के कासा, ध्यान रखिएगा। क्या है, तो एक समान कक्षा मिश्रित आयु समूह में 20 से 30 बच्चों को सेवा प्रदान करती है, जिसमें एक पूरी तरह से प्रशिक्षित मुख्य शिक्षक होता है, प्रशिक्षित, है ना, जिसमें सहायक कक्षाएं आमतौर पर बच्चों के आकार की जो मेजों कुर्सियों से सुसज्जित होती है, जो अकेले या छोटे समूह में व्यवस्थित होती है। पूरे कमरों में बच्चों की ऊंचाई की अलमारियां पर कक्षाएं सामग्री होती है, बच्चों के ऊंचाई के।
ताकि वह पुस्तक सामग्री जो है आराम से उसको मिल सके। आइए आगे क्या है कि गतिविधियाँ, है ना, अधिकतर शुरुआत में शिक्षक द्वारा प्रस्तुत की जाती है। बिल्कुल सही है भाई, जितने भी गतिविधियाँ होती है वो शिक्षक के द्वारा ही प्रथम प्रस्तुत की जाती है। उसके बाद रुचि के अनुसार जो है क्या किया जाए, बच्चों द्वारा कमोबेश स्वतंत्र रूप से चुना जाता है। मोंटेसरी कक्षा में शिक्षक भूमिका, शिक्षक की जो भूमिका होती है वो प्रत्येक बच्चों को अपना सीखने का मार्ग बनाने के लिए अनुमति देकर व्यक्तिगत रूप से छात्रों का मार्गदर्शन परामर्श करना होता है, है ना। किसका? तो एक शिक्षक की। अब आइए कक्षा सामग्री में जो है आमतौर पर व्यवहारिक कौशल जैसे कि पानी पानी डालना, चम्मच से चलाना, कपड़े धोना, टेबल साफ करना, झाड़ू लगाना जैसी गतिविधियाँ शामिल होती है आमतौर पर व्यवहारिक कौशल के रूप में, है ना। इसके अलावा जो है इंद्रियों के विकास के लिए जो है गणितीय सामग्री, भाषा सामग्री, संगीत, कला, सांस्कृतिक सामग्री जैसे में सिंक और फ्लोर, चुंबकीय गैर चुंबकीय और मोमबत्ती और हवा जैसे अधिक विज्ञान आधारित गतिविधियाँ शामिल होती है। किसके विकास के लिए? तो इंद्रियों के विकास के लिए। ध्यान रखिएगा, इंद्रियों के विकास के लिए किस प्रकार की गतिविधि चाहिए? तो गणितीय गतिविधि चाहिए, भाषाई सामग्री चाहिए, संगीत, कला, समाज, सांस्कृतिक सामग्री चाहिए, जिसमें सिंक, फ्लोट, चुंबकीय गैर चुंबकीय, मोमबत्ती, हवा जैसी अधिक विज्ञान आधारित गतिविधियाँ शामिल होती है। चलिए, प्राथमिक कक्षाएं में क्या होता है? तो प्राथमिक कक्षाएं जो होती है, प्राथमिक विद्यालय के कक्षाएं जो होती है आमतौर से छः से नौ वर्ष और फिर नौ से बारह वर्ष की मिश्रित आयु समूह को सेवा प्रदान करती है। प्राथमिक विद्यालय छः से बारह वर्ष के समूह का उपयोग किया जाता है। कहाँ? इस मिश्रित कक्षाएं में। पाठ आम तौर पर बच्चों के छोटे समूह को प्रस्तुत किए जाते हैं जो रुचि और व्यक्तिगत जिम्मेदारी के अनुसार अपना स्वयं कार्य, स्वयं जो है स्वतंत्र, ध्यान रखिएगा, स्वतंत्र कार्य करने के लिए वह स्वतंत्र होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब है मोंटेसरी शिक्षक जीवन विज्ञान और इतिहास से लेकर धर्मशास्त्र तक के विषयों को जांच करते हुए अंततः विषय पाठ देते हैं, जिसे वह महान पाठ कहते हैं, है ना। ये पाठ आमतौर पर स्कूल सत्र की शुरुआत में दिए जाते हैं। कब? स्कूल सत्र की शुरुआत में, जब शुरू, स्कूल शुरू होता है, है ना। पूर्व पूरे वर्ष सीखने का आधार प्रदान करते हैं, पाठ प्रेरणा भी प्रदान करते हैं, जांच में नए क्षेत्रों के द्वार भी खोलते हैं। किसके द्वारा? प्रशिक्षित शिक्षक के द्वारा। अब है विकास के विमान। विकास के क्या क्या विमान होते हैं? तो मोंटेसरी ने मानव विकास के चार अलग अलग अवधियों में जो है बांटा गया है, अवलोकन किया है। पहला है जन्म से छः वर्ष तक, फिर छः से बारह वर्ष तक, फिर बारह से अठारह वर्ष तक, फिर अठारह से चौबीस वर्ष तक। ये चार विमान हैं, उस चार विमान के बारे में पढ़ेंगे। उनके उन्हें क्या किया है कि उन्होंने विभिन्न विशेषताओं, सीखने की तरीकों और विकास संबंधी अनिवार्यता को सक्रिय रूप से जो है उसने देखा। इनमें से प्रत्येक स्तर पर क्या हुआ कि प्रत्येक अवधि के लिए विशिष्ट शैक्षणिक दृष्टिकोण का आह्वान आह्वान भी किया है ना। पहला चरण है, अब आइए पहला चरण के बारे में पढ़ते हैं कि जन्म से लेकर लगभग छः वर्ष की आयु तक का होता है। जन्म का जो पहला चरण जो होता है वो क्या होता है? जन्म से लेकर लगभग छः वर्ष की आयु तक का होता है। इस अवधि के दौरान मोंटेसरी ने देखा कि बच्चे का शारीरिक और मनोवैज्ञानिक विकास आश्चर्यजनक रूप से हो रहा है। पहले स्तर के बच्चों को क्या किया कि एक ठोस संवेदी खोजकर्ता सीखने के वाले के रूप में देखा जाता है, जो मनोवैज्ञानिक आत्मनिर्माण और कार्यात्मक स्वतंत्रता के निर्माण के विकासात्मक कार्य में लगा हुआ है। ये इसने देखा क्या एक ठोस संवेदी खोजकर्ता है ना, सीखने वाले के रूप में देखा गया। किसको? तो लगभग जन्म से लेकर छः वर्ष की आयु के बच्चों को। चलिए, छः वर्ष, जन्म से लेकर छः वर्ष की आयु के बच्चों को। चलिए आगे है, मोंटेसरी ने इस कार्य को समझाने के लिए कई अवधारणाएं प्रस्तुत की। इस अवधारणाओं के क्रम में अवशोषक मन, संवेदनशील अवधियां, है ना, और सामान्यीकरण शामिल है। भाषा अधिकरण क्या है? तो जन्म से लेकर लगभग छः वर्ष की आयु तक जो है भाषा का अधिकरण होता है। छोटी वस्तु में रुचि कब जागृत होती है? लगभग अठारह महीने से तीन वर्ष की आयु तक में जो है छोटी वस्तु में जो है बच्चों की रुचि जागृत हो जाती है। अब क्या है आगे का, क्या ऑर्डर लगभग एक से तीन वर्ष पुराना होता है, है ना। संवेदी परिधान परिशोधन क्या होता है कि जन्म से लेकर लगभग चार वर्ष की आयु तक जो है उसमें संवेदी परिशोधन की स्थिति आ जाती है, है ना। अब आइए सामाजिक व्यवहार में, में क्या होता है? तो सामाजिक व्यवहार जो होता है लगभग दो वर्ष से लेकर एक मतलब क्या चार साल की उम्र तक जो है मोंटेसरी ने तीन से छः साल के बच्चों में एक मनोवैज्ञानिक अवस्था देखी, जिन्हें सामान्यीकरण कहा गया। कब से? लगभग ढाई वर्ष से लेकर कब तक? चार साल की उम्र तक। किसमें? तो सामाजिक व्यवहार के अंतर्गत प्रस्तुत होता है वो, जिसमें सामान्यीकरण की प्रक्रिया होती है। अब आइए सामाजिकरण क्या है?
तो सामान्यीकरण जो होता है वह एकाग्रता और गति गतिविधि पर आधारित केंद्रित करने से उत्पन्न होता है ना, जो बच्चों को विकासात्मक आवश्यकताओं को पूरा करता है और ध्यान केंद्रित करने की क्षमता के साथ साथ सहज अनुशासन, निरंतर और खुश काम, मदद की सामाजिक भावनाएं और दूसरों की सहानुभूति की विशेषता होती है। किसके? तो सामान्यीकरण एकाग्रता के अंतर्गत। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब है विकास का दूसरा चरण। विकास का दूसरा चरण के अंतर्गत लगभग कितना, छः से बारह वर्ष तक है ना, विकास का दूसरा चरण है। इस अवधि के दौरान क्या होता है, मोंटेसरी ने बच्चों में शारीरिक और मनोवैज्ञानिक परिवर्तन देखा। बिल्कुल सही बात है, छः वर्ष से लेकर बारह वर्ष तक के बच्चों में जो है क्या होता है, शारीरिक और मनोवैज्ञानिक विकास तो होता ही होता है। इस परिवर्तन को उन्होंने देखा। उन्होंने इन नई विशेषताओं पर प्रतिक्रिया देने के लिए एक कक्षा वातावरण है ना, पाठ्य सामग्री विकसित किया है ना, किसके लिए, तो एक एकीकृत कक्षा वातावरण है ना। चलिए, शारीरिक रूप से उन्हें उसने विमान की शुरुआत में दूध के दांतों के झरने, पैरों, धड़ की लंबाई को देखा। उसके बाद सामान्य विकास की अवधि देखी है ना। मनोवैज्ञानिक रूप से उन्होंने झुंड वृत्ति, समूह में काम करने एवं सामाजिकरण की प्रवृत्ति, साथ ही काम, रन और कल्पना की शक्ति को देखा। तो ये जितने भी जो एक्टिविटी आती है बच्चों में, जो ये विशेषताएं आती है वह आती है छः से बारह वर्ष के बीच। झुंड प्रवृत्ति, समूह में काम करने की प्रवृत्ति, समाजीकरण करने की प्रवृत्ति है ना, ये कितने वर्ष की उम्र में आती है, तो दूसरा चरण है छः वर्ष से बारह वर्ष के उम्र में। अब आइए, विकास की दृष्टि से उसका मानना था कि दूसरे स्तर के बच्चों का कार्य बौद्धिक स्वतंत्रता है ना, नैतिक समझ और सामाजिक संगठन का निर्माण करता है, है ना। चलिए, अब है विकास का तीसरा चरण क्या है, लगभग बारह से लेकर अठारह वर्ष की शुरुआत तक जो है वह विकास का तीसरा चरण होता है, जिसमें जो है क्या होता है कि किशोरावस्था की अवधि शामिल है। बिल्कुल सही है, किशोरावस्था की शुरुआत हो जाती है तीसरा स्टेज में, लगभग बारह वर्ष से अठारह वर्ष तक, सही है, ये किशोरावस्था का काल भी कहेंगे हम लोग। इस काल में, इस चरण में क्या होता है, क्या देखा मोंटेसरी ने तीसरे स्तर की विशेषता यौवन और किशोरावस्था के शारीरिक परिवर्तनों के साथ साथ मनोवैज्ञानिक परिवर्तनों से, से बताई है। बिल्कुल बताई है, क्या बताई है, उन्होंने कहा इस युग की मनोवैज्ञानिक अस्थिरता और एकाग्रता में कठिनाइयों के साथ साथ रचनात्मक प्रवृत्तियों और न्याय की भावना और व्यक्तिगत गरिमा की भावना के विकास पर जोर दिया है। बिल्कुल, न्याय की भावना और व्यक्तिगत गरिमा की भावना के विकास पर जो उन्होंने जोर दिया तीसरे चरण में। चलिए, उन्होंने अपने मूल्य के बाहरी रूप, ध्यान रखिएगा, बाहरी रूप उन्होंने अपने मूल्य के बाहरी रूप से प्राप्त मूल्यांकन के लिए किशोर की ड्राइव का वर्णन करने के लिए मूल्यांकन शब्द का प्रयोग किया है, है ना, किशोरों की ड्राइव का वर्णन करने के लिए। विकासात्मक रूप से क्या होता है कि मॉन्टेसरी का मानना था कि तीसरे स्तर के बच्चों का कार्य समाज में वयस्क स्वयं का निर्माण है। वयस्क जो है स्वयं का निर्माण है विकासात्मक रूप से, है ना। तीसरे स्तर की जो बच्चों का सामाजिक जो होता है ना समाज में, उस वयस्क स्वयं का निर्माण करते हैं। अब विकास का चौथा चरण क्या है, ध्यान रखिएगा, अठारह से लेकर चौदह चौबीस वर्ष तक का होता है। मॉन्टेसरी ने इस अवधि में क्या किया कि तुलनात्मक रूप से बहुत कम लिखा और इस युग के लिए कोई शैक्षिक कार्यक्रम विकसित नहीं किया, है ना। चलिए क्या है उसके आगे, उन्होंने निचले स्तर पर मॉन्टेसरी शिक्षा में अपने अनुभवों से तैयार युवा वयस्कों की कल्पना की, युवा वयस्कों की कल्पना जो सभ्यता को प्रभावित करेंगे, करने और नेतृत्व करने के लिए संस्कृति और विज्ञान के अध्ययन को पूरी तरह से अपनाने के लिए तैयार हैं, है ना। उनका मानना था कि पैसे के लिए काम के रूप में आर्थिक स्वतंत्रता इस युग के लिए महत्वपूर्ण थी। पैसे के लिए, है ना, आर्थिक स्वतंत्रता क्या था, एक महत्वपूर्ण। अब आइए शिक्षण की मोंटेसरी पद्धति का सारांश पढ़ते हैं। अब तक हमने क्या क्या सीखा उसका एक सारांश निचोड़ है, उसको पढ़ते हैं। शिक्षण की, की मोंटेसरी पद्धति जो है एक बाल केंद्रित शैक्षिक दृष्टिकोण है, बाल केंद्रित, जो जन्म से वयस्कता तक बच्चों को वैज्ञानिक टिप्पणियों पर आधारित है। डॉक्टर मारिया मोंटेसरी द्वारा विकसित यह मानवीय भावना संपूर्ण बच्चे के शारीरिक, सामाजिक, भावनात्मक और संज्ञानात्मक विकास को महत्व देता है। सही बात। इसके अलावा क्या हमने पढ़ा कि स्व स्वनिर्देशित गतिविधि, बिल्कुल व्यवहारिक सीखे सीखने, सहयोगात्मक खेल पर जोर देता है। मोंटेसरी कक्षाओं में बच्चे अपने सीखने के रचनात्मक विकल्प चुनते हैं, जबकि कक्षा और शिक्षण प्रक्रिया का मार्गदर्शन और सुविधा प्रदान करते हैं। छात्र सीधे निर्देश के बजाय विशेष रूप से डिजाइन की गई सामग्रियों के साथ काम करके सीखते हैं। एक ऐसे व्यक्ति के रूप में, है ना, एक ऐसे व्यक्ति के रूप में जिसमें अपना जीवन बच्चों के अध्ययन और अवलोकन के लिए समर्पित कर दिया, मोंटेसरी ने बाल विकास का अपना सिद्धांत तैयार किया, जिन्हें शैक्षिक मोंटेसरी पद्धति के रूप में जानकारी दी, है ना। अब आइए विकास के विभिन्न चरणों के पहचान कर सके। यह निर्धारित करने में सक्षम थी कि विभिन्न आयु वर्गों के समूह के लिए इष्टतम कक्षा का वातावरण कैसा दिखना चाहिए। मोंटेसरी बाल विकास की अवधारणा निम्नलिखित दो प्रमुख सिद्धांत के रूप में आधारित थी। पहला क्या था? पहला सिद्धांत था कि बच्चे, है ना, बच्चे और वयस्क अपने पर्यावरण के साथ बातचीत करके आत्म निर्माण करेंगे, अपनी पहचान का प्रतिनिधित्व करेंगे, उसमें संलग्न रहेंगे। बच्चों में मनोवैज्ञानिक विकास का एक जन्मजात मार्ग होता है, वैज्ञानिक विकास का। चलिए आगे बढ़ते हैं। पहले सिद्धांत ने मोंटेसरी को भौतिक कक्षा के आयोजन के तरीके, तौर तरीके और विभिन्न आयु समूह के लिए उपयोग की जाने वाली, है ना, विशिष्ट सामग्रियों दोनों को वास्तव में महत्व देने के लिए प्रेरित किया। उनका मानना था कि, कि सावधानी पूर्वक संरचित वातावरण में स्वनिर्देशित गतिविधियों में संलग्न होने से आत्मनिर्माण को बढ़ावा मिल सकता है और एक छात्र को अपनी पूरी क्षमता तक पहुंचने में मदद मिल सकती है। बिल्कुल राइट है, सही बात है। चलिए दूसरा सिद्धांत क्या था कि मोंटेसरी के विचार को सूचित किया जाता है कि क्या सूचित किया कि सभी बच्चे विकास के अपेक्षाकृत समान प्रक्षेप पथ का पालन करेंगे और उनके शैक्षणिक दर्शन की सार्वभौमिकता का उचित ठहराता है। किसके? तो मार्शल 2017 के अनुसार। मोंटेसरी ने यह भी तर्क दिया कि सभी बच्चों को सीखने के लिए संवेदनशील अवधि से गुजरते हैं। बिल्कुल संवेदनशील अवधि से गुजरना ही पड़ेगा। प्रत्येक बच्चे प्रत्येक चरण बच्चे को कौशल का एक विशेष सेट जो है विकसित करने के लिए एक खिड़की प्रदान करती है, है ना। साथ ही क्या है कि एक विकासात्मक चरण में सीखने की एक अन्य प्रमुख विशेषता का ज्ञान प्राप्त करना होता है जो कक्षा के बाहर जांच करना है, क्योंकि मोंटेसरी लोगों को सीखने में स्वाभाविक रुचि में दृढ़ विश्वास रखती है, दृढ़, और वह सभी उम्र के बच्चों की कक्षाएं जो है दीवारों जैसे उत्तरी अमेरिका मोंटेसरी सेंटर वर्णित पर पड़े अपनी बौद्धिक खोज जारी रखने के लिए प्रोत्साहित करती है। तो इस तरह का चैप्टर आज हम पूरा डॉक्टर मारिया मोंटेसरी के बारे में जान गए। या आपको वीडियो कैसी लगी, आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। आपका एक लाइक मेरे हौसला को बुलंद पर पहुंचाएगा और और जो है अच्छा से अच्छा जो है वीडियो जो है आप लोगों सभी के लिए जो है सारे कंटेंट के साथ लाएंगे। और मेरी चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए और लाइक करके और अधिक से अधिक जो है शेयर कीजिए। तो इस चैप्टर से प्रश्नावली लेकर जो है लाएंगे कल से परसों तक, आप उसे ज़रूर देखिएगा। धन्यवाद।